रामायन की राम सीता के तलाश में ये बड़ी सफलता थी खरीब 25 साल बाद एक बार फिर श्री राम अरुन गोविल इंडिया टीवी के कैमरे पर थे चहरा वैसे ही सौम्य, पराँखों पर चश्मा और बढ़ते उम्र की हल की जहलक भी दिख रही थी अरुन गोविल ने राम बनने से पहले और राम बनने के बाद की एक एक बात दिल खोल कर बताई रामायन की राम को आप में किस ने देखा, वो रोल कैसे मिला? उस वक्त जो माइठोलोजी थी हमारी, वो फिल्मों में भी, सीरिल्स में तो आई नहीं थी लेकिन फिल्मों में उसे स्टैंडर्ड लवल पे नहीं देखा जाता था, उससे थोड़ा नीचे माना जाता था फिर भी मेरे मन ने कहा कि मुझे ये रोल करना चाहिए, मैं सागर साब के पास पहुचा, मैंने उनसे कहा कि मैं ये चरित्र करना चाहता हूँ भगवान राम का फिर लोग डैट दी, इने वर एक्सपेक्टेट इट आउड अफ मी, कि मैं आकर उनसे ये कहूँगा उन्होंने मुझे उपर से नीचे तक देखा अपने चश्मे में से, और बोले अच्छा ठीक है जब समय आएका तब हम तुम्हें बताएंगे फिर समय आया, कुछ महीने बीद गए, समय आया, उन्होंने मेरा अउडीशन लिया, मेरा ही नी, बहुत से लोगों का अउडीशन लिया इस चरितर के लिए और मुझे आउटराइट रिजेक्ट कर दिया गया था, इस काम के लिए आउट्राइट, उसके साथ शूटिंग की डेट बीच में कई महीने चले गए थे, और फिर अचाना है कि एक दिन मुझे सागर साभ का फोन आया कि भाई तुम मिलने आ सकते हो, मैं उनसे मिलने चला गया गर पे, तो उन्हों ने कहा कि जो हमारी सेलेक्शन कमेटी है, उसने य जिससे आपके कमर्शल करियर कहिने कहीं अफेक्ट हुआ. चरिदर को समान आप दे रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि मुझे इतनी फिल्म करने के बाद भी ये मिल पाता इस तरह कि आपके इमेज बनी राम की किसी एक जीते जाकते हैं इनसान की राम की इमेज बन जाए जाहिर से बात है तमाम लोग पॉलिटिकल पार्टी बहुत साई लोग जहां राम जी खड़े हो गए वहां कुछ और बोलने की ज़रोत ही नहीं तो इस तरह की इमेज का इस्तावाल करने के लोगों ने कोशिश की उस दमाने में केंपेंड किया था केंपेंड एक व्यक्ती के लिए किया था और वो किया था मैंने रजीव गांधी उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे और वहां उन्होंने और वहां उन्होंने तो फाइट अबाई एलेक्शन प्रम परीदबाद जो मैंने उन्होंने कह दिया था मैंने अगर इलेक्शन इस वक्त लड़ा तो मैं रमाइन के लिए समय नहीं दे पाऊँगा और रमाइन की शूटिंग नहीं हो पाएगी रमाइन वस ओन लड़ा होता तो शाद जिन्दगी का रुख कुछ और होता नहीं मुझे नहीं पता जिन्दगी का रुख क्या होता मुझे उसके लिए पच्तावा बिलकुल नहीं है क्योंकि उसके बाद भी मेरे बास आफस आते रहे हैं इलेक्शन लड़ने के लिए और मैं नहीं गया उसका कारण एक यह है कि मुझे लगता नहीं है कि मैं राजनीती कर सकता हूँ दर्शक की जाना साहिए क्या अब निकट भविश्य में आपको परदे पर देखने की उनकी कोई उमीद है मुझे पहली बात तो यह है कि मुझे भविश्य का नहीं पता मैं यह मानता हूँ कि यह पल अब जो अब खतम हो गया देखे एक पल इतनी देर का होता है वो खतम हो जाता है तो इस पल का जो मैं जी रहा हूँ वो तो मुझे पता है बाकी मुझे नहीं पता और मैं सोचना भी नहीं चाहता क्योंकि पल में क्या होना है वो हमारे हाथ में होता नहीं है वो पर वाले के हाथ में होता है आगे आपके क्या प्लान्स है मेरे प्लैंस जो है वो यह है कि जो मेरे साथ जुड़ा हुआ है राम का नाम उसको वो मेरे साथ जुड़ा रहा है पहले बात लिए बहुत सारे लोग बहुत सारी जगा पर राम जी के बारे में बात करने के लिए, you know, to give lectures kind of a thing, people, they invite me, तो बड़ा अच्छा लगता है कि आज भी हम उस चीज से जुड़े हुए हैं, अध्यात्म से जुड़े रहे हैं, तो बड़ा अच्छा लगता है, राम के बारे में, जो मैं फील करता हूँ, रमायन के बारे में, या राम कर्था के बारे में, जो भी, तो वो जो लोग लेक्च्छा के लिए बुलाते हैं, जानना चाहते हैं, कुछ बहुत सारी चीज़े, या मेरे अपने विचार जानना चाहते हैं, आपकी चेरे से, आपकी बोडी स्रक्चर से रिजेंबल करते हुए राम और सीता दिखाई पड़े, तो ये सलसला बरकरार रहे, और राम का एक चरित्र, जिस तरह से आपने जिया है, वो चरित्र हमेशे आपके साथ रहे, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद इ राम सीता की तलाश में हमें आधी सफलता मिल चुकी थी, राम के बाद अब बारी थी सीता यानि दीपिका चिकलिया की तलाश की ब्रेक के बाद देखिए रामायन की